नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं आपके सामने उपस्थित हूँ एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेके। अगर आपकी भी स्ट्रॉबेरी अब बनना शुरू नहीं हुई है या उसमें फ्लावरिंग होती है लेकिन वो फ्रूट में कन्वर्ट नहीं होती, तो आज उसी से रिलेटेड जानकारी मैं दूँगी, क्योंकि मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन बीच में बारिश होने की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही थी। लेकिन अगर अभी भी आपके स्ट्रॉबेरी में प्लांट में फल बड़े नहीं हो रहे हैं या फल बन नहीं रहे हैं, फ्लावर्स तो आते हैं, तो जो भी प्रॉब्लम्स है या इससे अलग कोई प्रॉब्लम है तो उससे रिलेटेड जानकारी दूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने अपना एक स्ट्रॉबेरी प्लांट, एक नहीं कई सारे स्ट्रॉबेरी प्लांट लगाए हैं और ये वही स्ट्रॉबेरी प्लांट है जिनके जिनके प्रोपगेशन का वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था। बारिश में मैंने प्रोपगेट करी थी जितनी भी स्ट्रॉबेरी प्लांट्स थे, ये सारे नए हैं। और जो पहले जो दो बड़े प्लांट थे वो मैंने अपने पेरेंट्स के, दोनों पेरेंट्स के घर पर भेजे हैं, यानी कि फादर इन लॉ के उधर भी और मेरे पियर में भी मैंने वो जो पहले जो दो प्लांट थे उनको भेजा है और वहाँ पर भी काफ़ी अच्छे से बड़ी साइज़ में स्ट्रॉबेरी आ रही है। तो शुरुआत यहीं से करते हैं कि अगर आपके प्लांट में फल नहीं बन रहे हैं तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है। सबसे पहला काम आपको करना है वाटरिंग पर ध्यान देना है कि अगर आपके प्लांट में वाटरिंग किस तरीके से कर रहे हैं आप, जैसे आपने पानी दिया तो उसके बाद आप कितने दिन बाद पानी देते हैं, दिन पर डिपेंड नहीं करता है, मिट्टी पूरी सूखने पर ही आपको प्लांट में पानी देना है, वरना जितने भी फ्लावर्स हैं वो फ्रूट में कन्वर्ट नहीं होंगे। मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि मैंने थर्मोकॉल के बॉक्स में इसे लगा दिया है, तो अब मैं बार बार इधर से इधर नहीं करना चाहती थी कि किसी दूसरे गमले में लगाऊँ या किसी दूसरे पॉट में लगाऊँ। तो मैंने ये एक काम किया कि मैंने इसकी वाटरिंग पर कंट्रोल कर लिया बिल्कुल, मतलब चार पाँच दिन बाद इसकी मिट्टी सूखती है और फिर पानी डालती हूँ। और वैसे भी अब मौसम में गर्माहट हो गई है तो धीरे धीरे जितनी भी स्ट्रॉबेरी बिग साइज़ की है वो तो सारी अब रेड होना शुरू हो गई है। कम से कम चार पाँच स्ट्रॉबेरी तो अब रेड होना शुरू हो गई। ये एक ही प्लांट की है और अभी और भी छोटे छोटे प्लांट्स हैं जो कि बड़े हो रहे हैं। और ये प्लांट्स का कुछ भी नहीं बिगड़ता है ना, गर्मी में भी ये प्लांट्स कभी डेड नहीं होते हैं। इन प्लांट्स से ही और सकर्स निकलेंगे और आप और भी प्लांट्स बना सकते हैं। तो फिलहाल हम फ्रूटिंग पर बात करते हैं। तो वाटरिंग आपको रोकना है, यानी कि बिल्कुल मिट्टी दो दो इंच सूख जाए स्ट्रॉबेरी प्लांट की, उसके बाद ही आप पानी दीजिए, क्योंकि इसकी रूट्स ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाती हैं और वो ज़्यादा ऊपर भी नहीं होती, लेकिन मिट्टी का अगर सूख नहीं रही है तो आप उसके पानी को थोड़ा सा रोक दीजिए, थोड़ा ध्यान दे करके पानी दीजिए। और ये एक और प्लांट है, ये मेरा मदर प्लांट है जिसमें से मैंने काफ़ी प्लांट्स बनाए हैं और इसको मैंने एक आठ इंच के गमले में लगाया था शुरू में और अभी मैंने इसको ये टीन वाले बॉक्स में लगाया है।
और इसमें काफ़ी स्ट्रॉबेरीज बन रही हैं और ये भी मैंने, मेरी भी स्ट्रॉबेरीज काली काली हो रही थी, वो बारिश की वजह से हो रही थी और कुछ फ्लावर्स बारिश के बाद भी कुछ फ्लावर्स बनते थे और वो भी काले होने लगे थे तो फिर बारिश के बाद ये प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, ब्लैक एफिड्स भी इसके ऊपर लगता है। तो वाटरिंग पर आपको सबसे पहला यही ध्यान देना है। मैंने वाटरिंग पर ध्यान दिया तो काफ़ी अच्छे से ये ग्रो होने लगी। दूसरी बात ये कि आपको फर्टिलाइज़र पर ध्यान देना चाहिए। आप हर हफ्ते इसमें फर्टिलाइज़र दीजिए, लिक्विड कंपोस्ट, तो काफ़ी इसमें बेनिफिट मिलेगा। अगर आप केमिकल यूज़ कर रहे हैं तो फिर केमिकल का तो जो भी टाइम पीरियड होता है उसी टाइम पीरियड में आपको फर्टिलाइज़र देना है। मैं वैसे कंपोस्ट का ही अधिकतर ज़्यादा यूज़ करती हूँ या जीवामृत बनाती हूँ तो वही यूज़ करती हूँ। जब मिट्टी एक इंच सूख जाती है उसके बाद मैं उसमें फर्टिलाइज़र का यूज़ करती हूँ, क्योंकि ज़्यादा दो इंच मिट्टी सुखाने के बाद फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ। हाँ, पानी देना होता है तो थोड़ी ज़्यादा सुखा लेती हूँ। मुझे दिखने लगती है कि साइड से मिट्टी पॉट पर पॉट की किनार को छोड़ रही है, वो छोड़ने लगती है, गेप बनाने लगती है, उसी समय मैं इसमें पानी देती हूँ। तो जैसे कि जो जितने भी विंटर फ्लावरिंग प्लांट हो, विंटर फ्लावरिंग प्लांट या विंटर के जो फ्रूटिंग प्लांट हैं या सब्जियों के पौधे हैं, तो उनमें वाटरिंग अगर आप फ्लावरिंग के समय रोक करके देंगे तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है फ्रूटिंग पर काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है उसका और अच्छा फ़ायदा मिलता है। और जैसे ही अब गर्माहट बढ़ने लगी है तीन चार दिन से, तो फ्रूट्स भी इनके थोड़े कलर लेने लगे हैं और बहुत ही जल्दी ये हफ्ते भर में पक जाएंगे और फिर हम हार्वेस्टिंग का भी वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। एक बात और है कि जब भी फ्रूट्स इस तरीके से बनने लग जाए तो आप नीचे मल्चिंग कर दीजिए, क्योंकि फ्रूट्स मिट्टी के टच में नहीं आना चाहिए वरना ये ख़राब हो जाते हैं। और मदर प्लांट्स प्लांट जो होता है वो आ, इतनी बड़ी फ्रूटिंग नहीं कर पाता है, धीरे धीरे उसकी फ्रूट की साइज़ छोटी होती जाती है। तो आप देख लीजिए अगर वो ज़्यादा बड़ी फ्रूटिंग नहीं कर कर रहा है तो आप उसको हटा भी सकते हैं। लेकिन अभी मेरे प्लांट जो है मदर प्लांट जो एक साल का हो गया है वो तो काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग कर रहा है। और आपने ये देखा होगा कि मैंने इसको कपड़े से ढक रखा था, तो वो जो बिल्कुल पतला साड़ी जैसा कपड़ा होता है वो इसके ऊपर इसलिए ढका है क्योंकि यहाँ पर गिरगिट और गिलहरी दिन भर घूमते रहते हैं, तो उनको फ्रूट्स दिख जाते हैं तो वो खा लेते हैं। और काफ़ी फ्रूट्स मेरे खा भी चुके हैं वो, तो मैंने इसी वजह से उनसे छुपाने के लिए उसके ऊपर कपड़ा ढक दिया है। उसमें से जो साड़ी जैसा कपड़ा होता है तो सनलाइट भी अंदर जाती रहती है और हमारा फ्रूट गिलहरियों से और गिरगिट से भी बचा हुआ रह जाता है। और ठीक है, उसकी वजह से अगर ज़्यादा ठंडक भी पड़ती है तो भी स्ट्रॉबेरी बच जाती है, क्योंकि ज़्यादा ठंडक की वजह से भी फल थोड़े थोड़े काले होने लगते हैं जब पाला पड़ता है। तो I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।